और मैं रौनक शुक्ला, Prime News24 में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे नागरिकता संशोधन बिल की। लोकसभा में आसानी से पास हुए नागरिक संशोधन बिल को आज मोदी सरकार राज्यसभा में पेश करेगी, जहां बड़ी बहस के बाद वोटिंग होगी। यदि कल राज्यसभा में यह बिल पास हो जाता है तो फिर यह विधेयक एक कानून बन जाएगा, लेकिन यह इतना आसान नहीं है। भाजपा की अगली परीक्षा राज्यसभा में होनी है, क्योंकि राज्यसभा में अभी भी विपक्ष बहुमत में, विपक्ष अभी मजबूत है और भाजपा बहुमत से थोड़ी दूर है, क्योंकि शिवसेना ने लोकसभा में तो बिल का समर्थन किया, लेकिन राज्यसभा में पास कराने पर शिवसेना ने यू टर्न ले लिया है। उद्धव ठाकरे ने कहा है कि उनकी पार्टी नागरिकता संशोधन बिल पर कुछ शर्तों के साथ ही समर्थन करेगी, या शिवसेना राज्यसभा में बिल के विरोध में भी वोट कर सकती है। बीजेपी ने 10 और 11 दिसंबर को अपनी पार्टी के राज्यसभा सांसदों के लिए एक व्हिप जारी किया है। बुधवार दोपहर 2 बजे से इस संशोधन विधेयक पर राज्यसभा में बहस होगी, लेकिन भाजपा के लिए राज्यसभा में इस बिल को पास करवाना बिल्कुल भी आसान नहीं होने वाला है। ये बात करते हैं राज्यसभा में अंक गणित की। राज्यसभा में कुल सांसदों की संख्या 245 है, लेकिन 5 स्थान रिक्त होने के कारण वर्तमान में सांसदों की संख्या 240 है। ऐसे में नागरिकता संशोधन विधेयक को पास करने के लिए सरकार को 121 सांसदों का समर्थन चाहिए होगा। भाजपा के कुल 83 राज्यसभा सांसद हैं, यानी उसको लोकसभा से बिल पास कराने के लिए 38 सांसदों की दरकार होगी। यदि बीजेडी के 7, एआईएडीएमके के 11, अकाली दल के 3, वाईएसआर कांग्रेस पार्टी के 2, जेडीयू के 6, एलजेपी और आरपीआई के 2 राज्यसभा सांसद तथा 4 नामित राज्यसभा सांसद को भी पक्ष में मान लिया जाए तो यह आंकड़ा 118 होता है। दूसरी ओर वहीं इस बिल के विरोध में मुख्य पार्टी, मुख्य विपक्ष पार्टी कांग्रेस के 46 सांसदों सहित विपक्ष के पास 100 का आंकड़ा है। इसके अतिरिक्त शिवसेना सहित लगभग 21 राज्यसभा सांसद ऐसे हैं जिनके बारे में कहना काफ़ी मुश्किल होगा। अब देखना यह है कि पड़ोसी मुल्क से प्रताड़ित होकर आए शरणार्थियों को राहत मिलती है या विपक्ष इसको रोकने में कामयाब होता है। ये आज राज्यसभा में होने वाली कार्रवाई के बाद वोटिंग से ही तय होने वाला है। Prime News24 के लिए ब्यूरो की खास रिपोर्ट दिल्ली से।